सपनों से जुड़ी वो कौन सी खास जानकारी है जो आज हमें पंड़ेजी बताने वाले हैं आईए जानते हैं बताइए पंड़ेजी देखिए उत्तर दिशा में सिर करके सोने से बुरे सपने आते हैं इसको कान खोल कर सुन लीजिए अगर आपका बेड ऐसा लगा हुआ है कि उसमें उत्तर दिशा में ही सर करके सोया जा सकता है तो आप रात में सोते समय अपनी तकिया साउथ डाइरेक्शन में रखिए दक्षिन दिशा में और दक्षिन दिशा में सर करके सोगे नहीं तो ब्लड पे सर बढ़ेगा और मन पर काबू नहीं रहेगा पस्चिम दिशा की ओर सिर करके भी नहीं सोना चाहिए पस्चिन दिशा में सिर करने से पैर पूरों दिशा में हो जाता है जो देवी देवताओं की दिशा है इस दिशा में सोने से मन बेचान रहता है सोने के लिए सबसे उत्तम दिशा हमेशा पूरव्या दक्षिन दिशा है जिधर सिर करके सोना चाहिए क्योंकि ये दोनों दिसाएं ही वास्तू के हिसाब से सुफकाईरी हैं इन दिसाओं में सीर करके सोने से व्यक्ति की आयूलम भी होती है और व्यक्ति स्वस्थ भी रहता है रात में भोजन करते करके ही सोना चाहिए सोने से पहले अपने हाथ पर जरूर्द होना चाहिए कोशिस करें कि बाई और करवट करके ही सोये दर्वाजे के सामने नहीं सोना चाहिए रात को सोते समय कुछ भी नकारात्मक ना सोचें और दिन भर हुई बुरी घटाओं को याद ना करें अपने बेट के बाक्स में कबार भर कर ना रखें अपने पलंग के नीचे या पास में जूते चपल ना उतारें इन सब बातों का ध्यान रखें तो सुखी जीवन अपने आप हो जाएगा